Hi learners, this is Gaurav Sharma, welcome to Kelvin. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ स्ट्रेटेजीज के बारे में। लास्ट मंथ स्ट्रेटेजीज आपके एग्जाम से पहले कौन सी हो सकती हैं जो आपको आपके सब्जेक्ट में एक अपार सफलता या फिर एक अच्छे मार्क्स जो है आपको दिला सकती हैं। तो चलिए ज्यादा देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, उम्मीद करूंगा कि मैं आपकी कुछ मदद कर पाऊं। तो let's start the video. सबसे पहले एक स्ट्रेटेजी जो होनी चाहिए आपके लास्ट मंथ में आपके एग्जाम से पहले, रिवीजन। देखिए ये टाइम ऐसा है कि आपने ऑलमोस्ट सारा जो सिलेबस है अपना लर्नर्स पढ़ लिया होगा और ये जो टाइम पीरियड है आपका, ये लास्ट मंथ आपके रिवीजन के रहते हैं। और रिवीजन ही एक ऐसी चीज है जितना ज्यादा आप उसको करेंगे ना उतने ज्यादा आपके अंदर इंप्रूवमेंट आएगी, बशर्त कि वो आपकी एक राइट डायरेक्शन के अंदर होनी चाहिए। साल भर आपने प्रैक्टिस करके लर्नर्स कुछ ना कुछ नोट्स वगैरह या आपने कुछ एनसीईआरटी की थोरोली रीडिंग की होगी, तो वहां आपने कुछ मार्क्स या आपने हाईलाइट वगैरह कुछ किया होगा अपने इंपॉर्टेंट नोट्स को या अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वगैरह को, उन्हीं को दोबारा से करने का समय है। यानी कि रिवीजन जितनी ज़्यादा अच्छी आप लोग करेंगे उतनी ज़्यादा आपके अंदर इंप्रूवमेंट आ सकती है। ये पहला पॉइंट है आपका कि इस समय में आपको सबसे पहले किस चीज़ पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, वो है रिवीजन। दूसरी अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो आपको स्क्रीन पे एनसीईआरटी बनी हुई दिख रही होगी और कुछ लिखा हुआ भी शो हो रहा होगा, यानी कि एनसीईआरटी के कुछ बैक क्वेश्चंस। अगर मैं बात करूं तो कई बार ऐसा हुआ है कि फ्रीक्वेंटली एनसीईआरटी के जो पीछे एक्सरसाइज क्वेश्चंस होते हैं एज it is direct जो है वो पूछ लिए जाते हैं और बहुत हेल्प भी करते हैं आपको वो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने में। इसके अलावा आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जितनी ज्यादा करेंगे इस टाइम पे वो आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके बाद हम देखते हैं कुछ डायग्राम्स के लिए बात की जा गई है यहाँ पे, यानी कि प्रैक्टिस ऑल इंपॉर्टेंट डायग्राम्स। जितनी ज्यादा आप डायग्राम्स की प्रैक्टिस करेंगे, इंपॉर्टेंट डायग्राम्स की बेसिकली, अब वो चाहे आपकी फर्स्ट यूनिट के फ्लावरिंग प्लांट्स से रिलेटेड हो या ह्यूमन रिप्रोडक्शन के ऊपर हो या फिर जेनेटिक्स से हो या बायोटेक्नोलॉजी से हो या ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज से हो, जहां से भी इंपॉर्टेंट डायग्राम्स निकल सकते हैं या बन सकते हैं किसी चैप्टर से, तो आप उनकी प्रैक्टिस जरूर करें। मैं आपको बताऊंगा कि आपको इंपॉर्टेंट डायग्राम्स कहां से मिल सकते हैं, लेकिन वो अपनी नेक्स्ट वीडियो में। इसमें मैं सिर्फ आपको कुछ स्ट्रेटेजीज के बारे में बता रहा हूं। अगला जो हम देखते हैं यहाँ पे, draw possible diagrams to support your answers. जब भी आप प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस के बारे में, जो कि मैं अभी बताऊंगा आपको, तो उसमें आपको क्या करना है, आपको डायग्राम्स के साथ साथ प्रैक्टिस करते चलना है अभी से ही। तो इससे क्या होगा कि जब आप अपने बोर्ड्स में, जब आप अपना एग्जाम दे रहे होंगे, तो जहां भी आपको नीड लगे कि यहां मैं इसके साथ डायग्राम को अटैच कर सकता हूं या मैं डायग्राम ड्रॉ कर सकता हूं या कर सकती हूं, तो बिल्कुल कीजिएगा। आपका डायग्राम जो है, चाहे वो उसमें पूछा ना गया हो, लेकिन अगर आप उसके सपोर्ट में या उसके रेफरेंस में उसको बनाते हैं तो ये एक अच्छे मार्क्स मिलने की तरफ आपको लेके जा सकता है।
तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और ये कैसे मिलेगी? जब आप इंपॉर्टेंट डायग्राम्स की या डायग्राम्स की प्रैक्टिस करेंगे इस समय में, जो कि अभी हमने प्रीवियस पॉइंट पे बात की थी। तो draw possible diagrams to support your answer and you can get a good marks. Next point जो हम कहते हैं कि जब आपने कॉन्सेप्ट अपना पढ़ा है या आपने टॉपिक अपने पढ़ा है, रिवीजन आप अच्छे से करते चले जा रहे हैं, तो उस पूरे कॉन्सेप्ट को या टॉपिक को हम क्या कर सकते हैं कि explain what you have learn. जो भी आपने पढ़ा है उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। आप कैसे कर सकते हैं? आप अपने भाई बहन या दोस्त की हेल्प ले सकते हैं। आप उनको बैठाइए अपने सामने, बुलाइए उनको या उनको वो कॉन्सेप्ट पढ़ाइए। तो इससे क्या होगा कि जो आपने पढ़ा है वो आपका बहुत अच्छे से जो है वो रिवाइज होगा और उसके साथ साथ वो एकदम कॉन्सेप्ट जो है वो आपका क्लियर होता चलेगा, राइट। इसके अलावा आप इसको प्रैक्टिस खुद के एक सेल्फ प्रिपेयर्ड नोट्स की फॉर्म में कर सकते हैं या कहीं भी आप एक मिरर के सामने खड़े होकर खुद को वो कॉन्सेप्ट सिखा सकते हैं। ये आपको बहुत फ्रूटफुल रहने वाला है, ये बहुत अच्छी टेक्निक है। इवन ये मैंने खुद पे भी कई बार अपने ऊपर अप्लाई भी की है, इसलिए मैं इस चीज को बोल रहा हूं कि आप इस चीज को तो जरूर फॉलो करें। बाकी चीज तो आप करेंगे ही करेंगे, लेकिन इसको जरूर ध्यान में रखें। उसके अलावा अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट के यहाँ पे बात करूं तो ये आपको एक पिक्चर दिख रही होगी जहां पे कुछ स्टूडेंट्स एक एग्जाम देते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन आपको एग्जाम अभी नहीं देना, आपको प्रैक्टिस करनी है कुछ टेस्ट्स की फॉर्म में। You have to practice along with test. इन्हीं टेस्ट की वजह से अब देखिए ये टेस्ट कैसे हो सकते हैं। ये टेस्ट आपके टॉपिक वाइज हो सकते हैं, चैप्टर वाइज हो सकते हैं, आपकी कोई यूनिट वाइज हो सकते हैं कि सपोज आपने कोई जेनेटिक्स की यूनिट का टेस्ट रख लिया या रिप्रोडक्शन की यूनिट का टेस्ट खुद से रख लिया तो, लेकिन ये एक डिसिप्लिन मैनर में होने चाहिए आपके टेस्ट। आपने खुद को एक टाइम पीरियड में या आपने एक लिमिटेड टाइम पीरियड में जितने टाइम में आप उसको कंप्लीट कर सकते हैं, जितना आपने टाइम दिया है, सपोज अगर वो एक लॉन्ग टेस्ट है तो आपने उसको 2 आवर्स या 3 आवर्स का टाइम दिया तो आपको उसी टाइम पीरियड में उसको कंप्लीट करना है। एक डिसिप्लिन मैनर में जितने ज्यादा आप टेस्ट देंगे उतने ज्यादा आपके अंदर इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। और ये टाइम है, जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस कर सकते हैं ना टेस्ट पेपर्स की, आप कीजिए। और किस तरह के टेस्ट पेपर्स की प्रैक्टिस करनी है आपको वो मैं अभी आपको बताऊंगा आगे, तो ये ध्यान रखिए। ये हमारा अगला पॉइंट है इस स्ट्रेटेजीज के अंदर, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी है टेस्ट देने वाली। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे practice previous year question paper. Test कैसे करने हैं आपको? टेस्ट आपको खुद को करना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ। या तो आप उनकी प्रैक्टिस क्वेश्चन वाइज कर सकते हैं या टॉपिक वाइज क्वेश्चंस को ऑप्ट कर सकते हैं, या कंप्लीट आपके जो पूरा का पूरा पेपर आया है आप उसको भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहां प्रीवियस ईयर में कम से कम कम से कम नहीं तो 5 साल के पेपर की प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा कि पिछले 5 सालों में किस तरह के सवाल पूछे गए हैं, और आपको वहीं से आइडिया हो जाएगा कि कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ऐसे कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं फ्रीक्वेंटली जहां, या ऐसे कौन से क्वेश्चंस हैं डायग्राम जिसमें पूछे जा रहे हैं फ्रीक्वेंटली। तो आपको बहुत सारी सपोर्ट मिलने वाली है इनसे। तो कम से कम, मैंने कहा आपको ना, कम से कम 5 साल के पेपर की आपको प्रैक्टिस करनी ही करनी है। It will helps you. तो ये बहुत ज्यादा फ्रूटफुल रहने वाला है आपके लिए, इस चीज का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, ये सारा काम जैसा भी हो आपका रिजल्ट ओरिएंटेड रहना चाहिए। अगर आपका रिजल्ट आउटपुट सही नहीं आ रहा है इस काम से, तो यानी कि आप उसको सही डायरेक्शन में या सही डिसिप्लिन के साथ नहीं कर रहे। तो आपको एक प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ एक रिजल्ट ओरिएंटेड काम करना है, आपको रिजल्ट ओरिएंटेड सेशंस को बनाना है अपने, कि चाहे वो आपका टेस्ट सेशन हो या फिर आपका रिविजन सेशन हो किसी यूनिट का या किसी चैप्टर का। तो सपोज आप कोई चैप्टर लेके बैठे हैं तो आपको उस चैप्टर को इस तरह से करना है कि वो चैप्टर आपके टिप पे हो, आपको वो कॉन्सेप्ट अच्छे से आना चाहिए, उस चैप्टर के हर कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से आने चाहिए जब आप उसकी रिवीजन कर रहे हैं। तो that means कि रिजल्ट ओरिएंटेड स्टडी होनी चाहिए। You have to focus on quality rather than quantity. तो क्वालिटी पे फोकस करना है और रिजल्ट लेके आना है अपने सेशन का। बाकी का तो रिजल्ट आपका अच्छा रहेगा ही जब आप इस तरह से अपनी स्ट्रेटेजीज बनाएंगे। सो उसके अलावा another very very important factor is और another very important strategy is sleep well to boost your memory. आपको चीजों को मेमोराइज रखने के लिए आपको अच्छी नींद का लेना बहुत जरूरी है, जो कि आज की जनरेशन में हमें देखने को मिलती है कि नींद अच्छे से नहीं लेते। तो जितनी अच्छे से आप नींद लेंगे, अब अच्छे से का मतलब ये नहीं कि आप 10 से 12-12 घंटे सो रहे हैं। सर ने कहा था या वीडियो में हमने देखा था किसी में XYZ कि भाई हमें तो बहुत अच्छे से सोना है। जितनी आपकी बॉडी को नीड है रेस्ट की, कई ऐसा होता है कि बॉडी रिकवर, कई इंडिविजुअल्स ऐसे होते हैं कि 3 से 4 घंटे में या 3 से 5 घंटे में उनकी बॉडी रिकवर कर लेती है। और कई बार आपको ऐसा भी लगता होगा कि यार 10-12 घंटे 8 घंटे सोए उसके बाद भी यार यॉर्निंग आ रही है, मजा नहीं आ रहा, लेजीनेस है। तो डिपेंड करता है कि आप अच्छी नींद कितनी ले रहे हैं, नींद नहीं, एक अच्छी नींद कितनी ले रहे हैं। इसलिए मैंने बोला स्लीप वेल, राइट। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। एक गहरी नींद, एक अच्छी नींद आपको तरोताजा करती है और आपको फ्रेश फील कराती है और आपको मेमोराइज चीजों को रखने में मदद करती है, आपके ब्रेन को फ्रेश करती है या रिफ्रेशमेंट प्रोवाइड करती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ये भी बच्चों ध्यान रखिएगा। सो इसी के साथ all the best to all of you. I hope कि अगर आप इन कुछ स्ट्रेटेजीज को अपनाते हैं या सारी स्ट्रेटेजीज को आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली ये चीजें सारी आपके लिए फ्रूटफुल रहने वाली है। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई है और आपको लगता है कि ये चीजें अगर आप फॉलो करते हैं तो आपके अंदर कुछ ना कुछ इन एक महीने में या लास्ट मंथ में इंप्रूवमेंट होने वाली है इन स्ट्रेटेजीज के साथ, तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.